हेलो स्टूडेंट, कैसे हैं आप सब? एक बार पुनः आप सभी का आपके अपने चैनल Shiv Coaching Classes पर स्वागत है। Class twelve physics NCERT chapter three के महत्वपूर्ण ऑब्जेक्टिव यहाँ पे कंप्लीट करने वाले हैं, तो वीडियो को अंत तक देखना, अच्छा लगे तो लाइक करना। तो चलिए आज का वीडियो स्टार्ट करते हैं। सबसे पहला क्वेश्चन है स्टूडेंट, किसी चालक में विद्युत प्रवाह होता है, चालक में विद्युत प्रवाह किसके कारण होता है? तो मुक्त इलेक्ट्रॉनों के कारण होता है। चार ऑप्शन रहेगा, वहां पे मुक्त इलेक्ट्रॉन आपका करेक्ट आंसर होगा। तो किसी चालक में विद्युत प्रवाह जो होता है मुक्त इलेक्ट्रॉन के कारण होता है। दूसरा क्वेश्चन है, एम्पियर मात्रक है, किसका मात्रक है? तो विद्युत धारा का। एम्पियर किसका मात्रक है? विद्युत धारा का मात्रक है। कौन सा संबंध सही नहीं है? इसमें ऑप्शन करेक्ट आपको चूज करना है, कौन सा सही नहीं है। देखिए, प्रतिरोध का मात्रक ओम होता है, आवेश का मात्रक कूलाम होता है, विद्युत धारा का मात्रक एम्पियर होता है। ये बिल्कुल तीनों करेक्ट है, तो इनमें से कोई नहीं। चौथा ऑप्शन रहेगा इनमें से कोई नहीं, ठीक है। तो कौन सा सही नहीं है? तो इनमें से कोई नहीं, क्योंकि ये सभी के सभी सही हैं। व्हीट स्टोन सेतु के सिद्धांत पर आधारित उपकरण कौन सा उपकरण है जो व्हीट स्टोन सेतु के सिद्धांत पर आधारित है? तो वह है मीटर सेतु। कौन सा है? मीटर सेतु। आगे देखिए, विभव प्रवणता का एसआई मात्रक है वोल्ट प्रति मीटर। विभव प्रवणता का एसआई मात्रक कितना होता है? वोल्ट प्रति मीटर। प्रतिरोधकता का मात्रक कितना होता है? तो ओम मीटर होता है। प्रतिरोधकता का मात्रक कितना होता है? ओम मीटर। विद्युत धारिता कौन सी राशि है? एक अदिश राशि है। ध्यान दीजिएगा, एनुअल एग्जाम के टारगेट में मैं करा रहा हूं, आप लोगों को एनुअल एग्जाम के हिसाब से तैयारी करना है। धात्विक चालकों में किसके कारण विद्युत धारा प्रवाहित होता है या विद्युत धारा किसके कारण वाहक होता है? तो मुक्त इलेक्ट्रॉन के कारण। मैंने पहले ही बता दिया कि किसी भी चालक में धारा प्रवाह होगा, कब होगा? जब उसमें मुक्त इलेक्ट्रॉन होंगे तभी उसमें धारा का प्रवाह होगा। आगे देखिए, ताप बढ़ाने पर अर्धचालकों का प्रतिरोध क्या होता है? तो ताप बढ़ाने पर अर्धचालकों का प्रतिरोध जो होता है घट जाता है। ताप बढ़ाने पर अर्धचालकों का प्रतिरोध घट जाता है। क्या होता है? घट जाता है। विभवमापी एक कैसा वोल्ट मीटर है? तो एक आदर्श वोल्ट मीटर है। विभवमापी एक आदर्श वोल्ट मीटर है। प्रतिरोधकता का विमीय सूत्र बताना है, तो एम एल क्यू टी पावर माइनस थ्री एक पावर माइनस टू है। प्रतिरोधकता का विमीय सूत्र M L Q T power minus three एक पावर माइनस टू। अर्धचालकों का प्रतिरोध ताप गुणांक कितना होता है? तो ऋणात्मक होता है, ठीक है। यहाँ पे रिक्त स्थान की पूर्ति करनी थी, ऋणात्मक होता है। चलिए क्वेश्चन नंबर आपका ट्वेल्व हो गया कंप्लीट। अब इसके बाद है सही जोड़ी का मिलान करना है। तो ओम का जो नियम है वो विभवांतर और धारा में संबंध बताता है, ठीक। किरचॉफ का जो नियम है वो जटिल विद्युत परिपथ का अध्ययन करने में सहयोग प्रदान करता है। साइमन जो है विद्युत चालकत्व का मात्रक है। विद्युत वाहक बल का मात्रक वोल्ट है। प्रतिरोध ताप गुणांक प्रति केल्विन और प्रतिरोध का मात्रक होता है ओम, ठीक। तो ये आपके करेक्ट आंसर हो गए, सही जोड़ी मिलान कीजिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है, जिस दिशा में धनावेश प्रवाहित होते हैं वही विद्युत धारा की दिशा होती है। कथन आपको चूज करना सत्य असत्य, बिल्कुल राइट करेक्ट आंसर हो गया सत्य। किसी चालक की प्रतिरोधकता उसकी लंबाई तथा क्षेत्र पर निर्भर करती है। कथन आपको बताना है सत्य या असत्य, तो कथन हो गया असत्य। ताप बढ़ाने पर धात्विक चालकों का प्रतिरोध बढ़ जाता है। कथन बताना है सत्य या असत्य, तो बिल्कुल सत्य है। ओमी प्रतिरोध के लिए भी आई वक्र एक सरल रेखा होती है, कथन सत्य है।
मानव शरीर का प्रतिरोध 10 किलो ओम के क्रम का होता है, तो कथन सत्य है। विभवमापी का तार तांबे या एल्युमिनियम का बना होता है, कथन बताना आपको सत्य असत्य, तो बिल्कुल कथन असत्य है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, विद्युत धारा का सूत्र क्या होता है? आई बराबर क्यू अपान टी, आई बराबर क्यू अपान टी। एक कूलाम और एक एम्पियर के बीच का संबंध होता है, एक एम्पियर बराबर एक कूलाम प्रति एक सेकंड, एक कूलाम प्रति एक सेकंड। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका इलेक्ट्रॉनों के अनुगमन वेग। क्वेश्चन देखिए, इलेक्ट्रॉनों के अनुगमन वेग का संख्यात्मक मान लिखिए, तो इसको आपको सर्च करना है, ठीक है। तेईसवां नंबर क्वेश्चन है, दो बल्बों पर 25 वाट और 100 वाट अंकित है, तो प्रतिरोध किसका अधिक होगा? तो 25 वाट का प्रतिरोध अधिक होगा। इसे आप सॉल्व कर सकते हैं। प्रतिरोधकता का सूत्र लिखिए, रो बराबर आर ए अपान एल, जहां रो प्रतिरोधकता है, आर प्रतिरोध है और ए क्षेत्रफल है, एल लंबाई है। मीटर सेतु का तार किस तार का, किस पदार्थ का बना होता है? तो मैंगनीन या कॉन्स्टेंटन, कॉन्स्टेंटन, ठीक है। ये हो गया स्टूडेंट आपका करेक्ट आंसर, पूरे के पूरे मैंगनीन यानी एक प्रकार का तार है जिससे हम क्या करते हैं, मीटर सेतु में तार का प्रयोग करते हैं। तो चलिए उम्मीद करता हूं कि वीडियो पसंद आई होगी, पसंद आए तो लाइक कर देना। साथ में प्रश्न बैंक की जो भी वीडियो है वो प्लेलिस्ट अलग से बना हुआ है, उन्हें आप लोग एनुअल एग्जाम के हिसाब से सभी चैप्टर को तैयार कर लो, क्योंकि ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन जितने भी हैं वहाँ पे पूरे कंप्लीट करा चुके हैं, ठीक है। तो चलिए मिलते हैं अगले वीडियो में। जय हिंद, वंदे मातरम।